दोस्तो आज के इस वीडियो मा आपको बताने वालों कि अगर आपके वेदान्तु एप्लिकेशन पर वीडियो प्ले नहीं हो रहा है जिया दोस्तो अगर आप भी अपने वेदान्तु एप्लिकेशन को डाउनलोड करके रखाओ और गाईज अगर आपकी वेदानतो या अप्लिकेशन पर कोई भी live classes नहीं चल रही है तो आप इस problem को कैसे ठीक कर सकते हो तो आज के इस वीडियो को आप पूरा देखना क्योंकि आज मैं आपको दो सी तीन ऐसे तरीके बताऊंगा जिससे कि दोस्तों आप इस problem को solve कर जिससे कि दोस्तों आपकी मौल में network properly work करेगा और इसके बाद size जो है problem ठीक हो जाएगा इसके बाद आप वेदानतो या प्लिकेशन में आकर के आप लाइव क्लासिस या फिर वीडियो को प्ले कर सकते हो आपकी problem ठीक हो जाएगी लेकिन फिर भी वेदानतो या प्लिकेशन को सर्च करने की बाद वेदानतो या प्लिकेशन पर कोई update आया होगा तो open की जगए update का option मिलताएगा और update पर क्लिक करते हैं आपका जो application अपडेट हो जाएगा और इसके बाद यहाँ पर आप देख तो mobile की settings में जाने के बाद simply आपको जो है apps या पर application management का option मिल जागा तो simply आपको इस पर क्लिक करना है इसके बाद आपको manage apps पर क्लिक करना है और इस option पर क्लिक करने के बाद आपको वेदानतो याप्लिकेशन को यहाँ पर आपको डूनना है यहाँ पर search बार पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आप वेदानतो याप्लिकेशन को search भी कर सकते हो वेद stop or clear data करने के बाद यहाँ से आपको बाहर आना है अब जो है आपकी विदान्तु की सारी problem ठीक हो जाएगी अब जो है विदान्तु अप्लिकेशन को open कर सकते हो विदान्तु अप्लिकेशन पर आपकी live classes, video वगरा जो है play होना start हो जाएगी जी या दोस्तों आपकी विदान्तु अप्लिकेशन की विदियो problem को आप solve कर सकते हो तो गाइस कैसा लगा यह video मैं comment करके जरुर बताएगा अगर आपको यह video चलागा हो तो इस video को like करें शेयर करें और भी तक आप नहीं मारे चानों को subscribe नहीं किया तो चानों को subscribe करके बेल आइकन को जरूर से प्रेज कर देना और यहाँ पर आप देखे तो हमारी